देख बिना ब्रेक के।
Download Tak app.
बहुत सारे यहाँ पर आज हमारे बीच लोग हैं जो रेडियो जिनके लिए सिर्फ गाड़ी तक सीमित नहीं है कि हम ड्राइव कर रहे हैं तभी रेडियो सुनेंगे, वो एक शो के कई बार फ़ैन हो जाते हैं। आपका पुरानी जीन्स उनमें से एक है और वो घड़ी की सुई मिलाकर नौ बज गए और अब साइमा का शो आएगा, ऐसे ही बहुत सारे आपके फैंस होंगे और ऐसे लोग आपको कॉल भी करते होंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि रेडियो में बहुत तैयारी जाती है, ये हमें मालूम है, ये आम लोग सोचते हैं कि हम हम और आप टीवी वाले लोग और रेडियो वाले ये सिर्फ बात ही करनी होती है, इसमें कोई तैयारी नहीं जाती, इसमें सिर्फ जाकर वहाँ कुछ भी आप बोल सकते हैं, ऐसा नहीं है।
कि बात ही तो करनी है।
साइमा भी तैयारियां करती हैं और साइमा कौन से गाने लाती थी अपने उस शो में, उसकी भी बहुत ज़्यादा तैयारी होती थी। तो साइमा, उसमें आप किस तरह से पुराने गाने कौन से लेने, कौन से गानों से आप ज़्यादा जुड़ पाएंगी ऑडियंस से और आपके शो को जस्टिफाई कर पाएंगी, ये आप कैसे डिसाइड करती हैं?
नेहा, बहुत आसान है। मुझे आ, मेरे लिए जब मैं सबसे पहले तो मैं शो करती ही नहीं हूँ। मैं आ, जब स्टूडियो में जाती हूँ तो मैं वाकई एक दूसरे दिल से बात करती हूँ और जब मैं बात करती हूँ तो मैं सोचती हूँ कि ऐसी कैसी बात की जाए या ऐसा कैसा मूड बनाया जाए कि हम जुड़ जाएं, कि मैं उनको ये जो दुनिया का स्ट्रेस है ना, इससे कहीं दूर ले जा पाऊँ। मुझे ऐसा लगता है कि हम समंदर के किनारे बैठे हैं, वो भी अपने पैर हिला रहा है, मैं भी अपना पैर हिला रही हूँ और हम बात कर रहे हैं और हमें अब चांद पे जाना है कि समंदर में तैरना है, कि ये बात करनी है कि यार लाइफ में कुछ नहीं हो रहा, क्या करें, जो भी है वो उस मूड को बनाने के लिए, कुछ मोमेंट्स को ख़रीदने के लिए जिस भी तैयारी की ज़रूरत है वो की जाती है। लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आता है जब तैयारी तो आप बहुत करते हैं, आप जब स्विच ऑन करने लगते हैं माइक तो आप सोचते हैं यार लता जी के बारे में ये बात करनी है। माइक ऑन करते ही अगर सामने से ट्रेन गुजरती हुई दिख गई तो लता जी की दिमाग से बात निकल जाती है। फिर ऐसा लगता है कि यार रात को जब ट्रेन जाती है तो हमें पता चलता है क्योंकि उसकी छोटी छोटी लाइट्स जो हैं वो हमारे सामने से तेज़ी से गुजरती हैं। काश के बारिश की बूंदों में भी हल्की हल्की लाइट्स डली होती तो रात को अगर बारिश होती तो कितनी खूबसूरत नज़र आती। तो अब ये माइक खोलने के बाद सारी चीज़ें बदल गई क्योंकि मैं एक दिल से बात कर रही हूँ और जब आप बात करते हैं तो आप कोई ऐसी तैयारी नहीं करते। तो यही सब हुआ और उसके बाद फिर ज़िंदगी में ऐसा हुआ कि मेरे अब्बू शायर बन गए। जब वो शायर बन गए तो मुझ पे प्रेशर आ गया कि मुझे पोइट्री समझनी पड़ेगी, क्योंकि वो चाहते थे कि मैं उनकी पोइट्री पढ़ूं। जब मैं उनकी पोइट्री गलत पढ़ती थी तो मुझे डांट पड़ती थी। एक दिन तो ये भी सुनने को मिल गया कि जायदाद से बेदखल कर दिया जाएगा।
तो मैंने कहा यार ये तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो मैंने कहा क्या करना पड़ेगा उसके लिए? तो बोले क्या मतलब एक बेटी अपने बाप की पोइट्री नहीं समझ पाती तो क्या फ़ायदा। अब उन्होंने इतना इमोशनल स्पील दी कि मैंने कहा यार कुछ तो करना पड़ेगा। तब से मैंने पोइट्री में ज़्यादा इंटरेस्ट लेना शुरू किया। बेचारे अब्बू की पोइट्री को समझना था और मैं कहाँ गालिब के रास्ते निकल पड़ी और बशीर बद्र से मिली और निदा फाजली से मिली और मीर तकी मीर से मिली और फिर घूम घूम के अब्बू के पास वापस आती थी और मैं कहती थी हाँ अब तो मुझे आपकी समझ में आने लगी है, लेकिन वो जानते थे कि रुझान तो फैज़ की तरफ जा रहा है। तो आ, मैंने उनसे कहा कि नहीं, मैं बड़े बड़े को जब मैं पढ़ लूँगी तो मुझे कुछ ना कुछ आपकी समझ में आने लगेगी।